Now we will see guidelines for safe environment, especially for indoor security. देखिए, Indoor Security में ये है कि जैसे अर्ज़ किया कि हम अब अर्बनाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ज़्यादातर बच्चे अब घर पे वक्त गुजारेंगे, बाहर जाने के लिए उनके पास पार्क नहीं है या रोज़ वालदैन उन वक्त की कमी की वजह से उनको बाहर नहीं ले जा सकते, तो कम अज़ कम Indoor Security पे हमें तवज्जो देना है जहाँ वो खेल रहे हैं। हमने सबसे पहले तो देखना है कि हमारी बिल्डिंग और साइट लोकेशन क्या है। मतलब बिल्डिंग से मतलब यह है कि आप अगर तीसरे या चौथे फ्लोर पे मौजूद हैं तो फिर उसके इर्द गिर्द ग्रिल्स या ऐसी कोई हिफाजती दीवार मौजूद है कि बच्चे ऊपर से नीचे ना गिरें। और दूसरा ये कि अगर वो ग्राउंड फ्लोर पे है तो क्या बच्चे घर से बाहर जब निकल आए हैं किसी भी वजह से, तो फिर उनके इर्द गिर्द कोई पॉन्ड्स ना हो, कोई इस तरह की खाइयाँ ना हो, इस तरह की जगह ना हो जहाँ पे वो गिर सकें। तो एक तो हमने बिल्डिंग का अंदर से जायज़ा लेना है कि कई दफ़ा ऐसा भी होते हैं कि कोई चोर दरवाज़े या इस तरह के तय खाने होते हैं जहाँ बच्चे अचानक जाके गिर सकते हैं। तो आपने अच्छे से जायज़ा लेना है कि बच्चों के गिरने की तो कोई जगह नहीं है या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जैसे बिजली का मीटर लगा हुआ है और तारें बाहर को बिखरी हुई हैं कि वहाँ पे उसको कोई नुकसान पहुँच जाए। तो साइट लोकेशन हमने चेक करनी है। फिर हमने देखना है वो स्पेस कितनी है जहाँ बच्चे खेल रहे हैं, क्या सफिशेंट है या वो जो स्पेस हमने उनको दी हुई है वो खुरदरी तो नहीं, फिसलनी तो नहीं, कुछ ऐसा तो नहीं कि वहाँ उनको कोई नुकसान पहुँच जाए। फिर हमने बिल्डिंग की सिक्योरिटी, जैसे मैं अर्ज़ कर रही थी कि फायर है और उसमें आग का है कि वो आग ना लग जाए, उसको करंट कहीं तारें ना नंगी हों, और फिर जो इस तरह के नुकसानदेह चीज़ें, दरवाज़े शार्प नहीं हैं, दरवाज़ों के अंदर ना हाथ आ रहा हो, ये सारी चीज़ों को हमें ध्यान से देखना है कि अगर वो इंडोर खेल रहे हैं, घर के अंदर खेल रहे हैं, तो वहीं से ही ना कहीं चोट लगा लें। ये देखिए कुछ तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि बच्चे अमूमन उनकी ना स्विच के अंदर उंगली डालने की बड़ी क्यूरियोसिटी होती है, उनको बड़ा तजस्सुस होता है कि ये सुराख क्यों बनाऊँ। अब ज़ाहिर है उसमें हाथ डालेंगे उनको करंट लगेगा। तो ऐसी सूरत में हमने वाइट कलर की टेप मिलती है, वो आप उसके ऊपर लगा के रखें, आपको ज़रूरत हो तो उतार लें, अदरवाइज़ बच्चा उसके अंदर हाथ, या फिर वो स्विच जो है वो उसकी पहुंच से दूर होने चाहिए, अगर मौजूद हैं तो टेप लगा के रखें। फिर जैसे हमने ये दिखाया आपको कि अगर वहाँ पे छुरियाँ पड़ी हैं, जैसे किचन में नॉर्मली ऐसी चीज़ें होती हैं, तो उनको उल्टा करके रखेंगे ताकि डायरेक्ट बच्चों का इंटरेक्शन ना हो, जहरीली चीज़ों से ना हो, माचिस की तीलियाँ हैं इस तरह की। फिर मज़ीद हम दिखा रहे हैं कि बाथरूम जो है वो कई ऐसे बच्चे हैं, आप हैरान होंगे कि वॉशरूम के अंदर उनकी डेथ्स होती हैं। टब भरा हुआ है पानी का, बाल्टी भरी हुई है, बच्चे गए हैं, फिसले हैं और फिर वो सर के बल उसके अंदर गिर जाते हैं। कभी बड़ी बाल्टी हुई तो बच्चा अंदर डूब के मर गया।
तो इस सिलसिले में एहतियात है। दूसरा ये है कि वहाँ फिसलन है, पानी चूँकि फ़र्श पे होता है, बच्चा वहाँ पे गया वो संभल नहीं सकता, वो गिर गया, उसके सर पे चोट लग गई। अब वो ऐसी जगह है कि जहाँ नॉर्मली कोई आम तौर पे नहीं आ रहा होता बगैर ज़रूरत के, तो वो पड़ा रहेगा वहाँ और किसी को पता नहीं चलेगा। तो वॉशरूम्स जो हैं उनको कुंडी बाहर से लगाएं और बच्चे के कद से ऊपर लगाएं और उसको बंद रखा करें। जब कोई एडल्ट अपनी सर्वेलेंस में बच्चे को ले जाए, खुद कुंडी खोले, ये काफ़ी हद तक हम इससे बचत कर सकते हैं। फिर सर्विस एंड फर्निशिंग है। आ, आप देखिए कि सरफेस किस तरह की, आ, कोई ऐसी तो नहीं शार्प सरफेस तो नहीं है, मसलन कटा फटा कोई फर्श हो, ईंटें उखड़ी हुई एक से, ऐसा होता है कि कई दफ़ा ईंटों के फर्श होते हैं तो ऊंची नीची ईंटें होती हैं तो बच्चे ठोकर खा के गिर जाते हैं। तो वहाँ उस बच्चे को ज़रा थोड़ा सा अगर आपने जूता जो है वो आ, मोटा पहनाया हुआ हो तो तब भी उसको कम चोट लगती है। अच्छा, फिर हम ये कह रहे थे कि फर्नीचर को आपने देखना है कि उनके एजेस तो शार्प नहीं हैं। कई दफ़ा एल्यूमिनियम के एजेस वाले फर्नीचर होते हैं, उसको हमने चेक करना है। फिर हमने ये देखना है कि आ, उस कुछ हिस्से उखड़े हुए तो नहीं हैं, अगर काबिल मुरम्मत हैं तो उनको मुरम्मत करवा के रखें। देखिए कई दफ़ा फर्नीचर में से कील निकल आया बाहर और वो कील जो है वो बच्चे को अचानक छेद देता है, उसका हाथ या उंगली ज़ख्मी हो सकती, तो वो रिपेयर्ड है, मेंटेन्ड है। फिर हमने देखना है कि जिस इमारत में वो रह रहे हैं, ख्वाह वो स्कूल है ख्वाह वो घर है, वहाँ पे प्रॉपर लाइटनिंग हो, इतनी रोशनी तो हो ना कि बच्चा अपने इर्द गिर्द के माहौल के बारे में बेहतर तौर पे देख सके और उस रोशनी में बड़े भी उसको देख सकें। तो मतलब कम रोशनी होगी तो वो उसके लिए नुकसानदेह है। इसी तरह वेंटिलेटेड है, अगर वेंटिलेटेड नहीं होंगे हमारे कमरे और घर तो सफोकेशन हो जाएगी हवा के अंदर, और वो सफोकेशन अल्टीमेटली बच्चे के अंदर दमे की मर्ज़ जो है उसको वो इंस्टिगेट करती है और भी बहुत सी सांस की बीमारियां पैदा होती हैं। फिर ये है कि एयर क्वालिटी हमने देखनी है कि हम देखिए बहुत से ऐसे घर हैं आजकल, ज़ाहिर है रिसोर्सेस मुख्तलिफ़ तबक़ात हैं, मुख्तलिफ़ तरीके हैं कि कई घरों में हवा सिरे से है ही नहीं, सारी कोई खिड़कियां नहीं हैं, एक सामने की तरफ खिड़की आती है। तो अमूमन बिल्डिंग में होना तो ये चाहिए कि उसकी दोनों तरफ खिड़कियां हों किसी भी सिमत में, ताकि एक तरफ से हवा आए दूसरी तरफ से निकल जाए। लेकिन अगर एक ही खिड़की है तो उसको और दरवाज़े को कम अज़ कम खोला रखा जाना चाहिए ताकि हवा आती जाती रहे। फिर ये कि देखें आप हवा को ख़ुद भी पॉइजनस ना करें। आपने अगर कोई स्प्रे कर दिया है कीड़े मार, या आपने कोई गैस छोड़ दी है, यानी जैसे कई दफ़ा चूल्हा जो है वो खुला रह जाता है या हीटर खुला रह जाता है और गैस फैल गई है, तो इस चीज़ की तरफ ख़ास तौर पे एहतियात करनी है कि ऐसी हवा में बच्चे ना रुकें और ना रहें और एहतियात रखें। ख़ास तौर पे जो गैस के बटन हैं, ख्वाह वो चूल्हे के ओवन के हों या वो हीटर्स के हों, उनसे बच्चों की उनको बच्चों की पहुँच से दूर रखें। यहाँ आपको तस्वीर में नज़र आ रहा होगा कि ऐसे घर में छोटी छोटी कबर्ड्स और अलमारियाँ होती हैं और बच्चे एक दराज को खोल के सीढ़ी बना के उसके ऊपर चढ़ जाते हैं। अब वो चढ़ के ऊपर चढ़ तो गए, लेकिन उतरते वक्त उनको नहीं समझ आती कि अब वो क्या करें। तो फिर वो या तो उससे गिरते हैं, टम्बल डाउन करते हैं, या फिर जो नीचे दराजे हैं वो उनके सर पे टकराती हैं।
तो कोशिश ये होनी चाहिए कि उनको ऐसी लैशेज़ लगी हुई हों हर दराज को, जिसको आप अपनी मर्ज़ी से खोल सकें, बच्चे ना खोल सकें।